ज्यादातर लोगों के मन अभी ऐसे हैं कि वो इस जीवन की यादें भी संभाल नहीं पा रहे। अगर आप दस जन्म याद करेंगे तो दिमाग फट जाएगा। ऐसा करने के और भी जिम्मेदार तरीके हैं। अचेतन मन की परतों को चेतना में लाकर उन पर काम किया जा सकता है, पर यादों के स्तर पर नहीं, ऊर्जा के स्तर पर। कम से कम वो थोड़े ईमानदार हो रहे हैं। सम्मोहन चिकित्सा। पहले वो पास्ट लाइफ रिग्रेशन कहते थे। ये एक बेहतर शब्द है, कम से कम अब वो सीधे शब्दों में कह रहे हैं। सम्मोहन करने का मूल अर्थ है कि ये सत्य तक पहुँचने की कोशिश नहीं है। आप अपनी मनचाही चीज स्थापित करना चाहते हैं, है ना? क्या सम्मोहन का यही आधार है? किसी व्यक्ति को सम्मोहित इसलिए नहीं किया जाता कि आप उसे सत्य तक ले जाना चाहते हैं, आप सत्य रचना चाहते हैं, है ना? किसी को सत्य तक ले जाने के लिए जागरूकता जरूरी है, जो सम्मोहन का उल्टा है। अब वो हिप्नोथेरेपी कर रहे हैं, जो किसी सच्चाई का इजाद करके उनके हिसाब से आपको ठीक कर देगी। तो आपको एक समस्या है, आप इसे किसी दूसरी चीज से संतुलित करना चाहते हैं। आपको शायद फायदा हो। अगर कोई बहुत बीमार है तो कुछ भी ठीक है, अगर इससे थोड़ी मदद मिलेगी तो ठीक है, पर एक आध्यात्मिक प्रक्रिया के रूप में मुझसे पूछें तो बिल्कुल नहीं। पिछले जन्म को जानना आमतौर पर सिर्फ मानसिक बकवास होती है, पर मान लीजिए कि आप कर सकते हैं कि आपने पिछले जन्म जान लिए। मैं कहूंगा कि अभी अधिकांश लोगों के मन ऐसे हैं कि वो इस जीवन की यादें भी नहीं संभाल पा रहे। सिर्फ एक जीवन की यादों से वो पागल हो रहे हैं, है ना?
If you remember ten lifetimes, your mind will crack up.
दस जन्म याद आने से आपका दिमाग फट जाएगा, क्या आपको नहीं लगता? हम्म? एक जीवन भर की यादों से लोग दुखी हो गए हैं। पिछले 25-30 वर्षों की यादों से लोग एकदम दुखी हो गए हैं। अगर आपको दस जन्म याद आ जाएं तो मैं आपकी स्थिति सोच सकता हूं।
तो प्रकृति ने एक रुकावट डाली है, जो अच्छा है। ऐसा करने के और भी जिम्मेदार तरीके हैं, जहाँ ये चीज़ें यादों के रूप में नहीं, बल्कि ऊर्जा के रूप में कटती जाती हैं। आप संयमा साधना में आए हैं? जी। संयमा मूल रूप से यही है कि अचेतन मन की परतों को चेतना में लाकर उन पर काम किया जा सकता है, पर यादों के स्तर पर नहीं, ऊर्जा के स्तर पर, क्योंकि यादें आएँगी तो लोग बस टूट जाएँगे। वो दो या पाँच या दस जन्मों का भार संभाल नहीं पाएँगे।
Your mind is not capable of handling that.
आपका मन इतना भार नहीं संभाल सकता। यह आपको बिल्कुल तोड़कर आपका जीवन पूरी तरह से भ्रमित कर देगा। अगर आपको पिछले जन्म की चीज़ें याद हैं और सभी लोग जुड़े हैं, मान लीजिए आपके पड़ोस में आपके पड़ोसी का पति, या मान लें कि पड़ोसी का कुत्ता पिछले जन्म में आपका बच्चा था, मैं कल्पना कर सकता हूँ। अभी आप में जैसी भावनाएँ हैं, आप इसे संभाल नहीं पाएँगे, आप पागल हो जाएँगे। तो यह बिल्कुल गैर जिम्मेदाराना होगा। अगर कोई पिछले जन्म खोलने में सक्षम है तो यह गैर जिम्मेदाराना काम होगा। हम कुछ लोगों के लिए खास उद्देश्यों से बहुत नियंत्रित स्थिति में ऐसा करते हैं, पर बहुत कम। ऐसा रोज करना ज़रूरी नहीं है। संयमा ऐसा करने का एक अच्छा तरीका है, क्योंकि यह ऊर्जा के स्तर पर काम करता है। आपको कभी भी असल चीज़ें मानसिक स्तर पर याद नहीं आती, पर आपको साफ़ एहसास होता है कि कुछ कटता जा रहा है। यह आपके लिए अच्छा है, यह सफ़ाई करता है, पर याद करना अच्छा नहीं है। पर सम्मोहन चिकित्सा निश्चित रूप से पिछले जन्मों में जाना नहीं है। यह सिर्फ़ एक आकर्षक नाम है, शायद रिग्रेशन कहने से रुचि आती है। जैसे ही आप इसे सम्मोहन कहते हैं, मुझे नहीं लगता कि पिछले जन्म याद आ सकते हैं। आज के अधिकांश रिग्रेशन प्रक्रियाएँ विशुद्ध रूप से मानसिक जोड़तोड़ हैं। वो भीतर कुछ भी नहीं छूती हैं।